हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? और आपके अपने चैनल में आप सबका स्वागत है। राम राम जी। तो यहाँ पे धूप काफ़ी ज़्यादा अच्छी खासी निकली थी तो इनके कंबल वगैरह मैंने सुखा दिए। और मैं ना जब निकालती हूँ तब नहीं धोती हूँ, जब रखती हूँ तब धो देती हूँ, क्योंकि हाँ तो उसे धोने में बहुत टाइम लगता है, बहुत मेहनत लगती है। तो इस वजह से अब मैं जब इनको रखूँगी तब मैं इनको धो के और अच्छे से सुखा के अच्छे से पैक करके रखूँगी, अभी नहीं। और ये जो कपड़े थोड़े ठंडे अंडे थे ना तो मैंने धूप में डाल दी, थोड़ी बहुत देर में धूप में लेटी, बच्चे खेले। धूप में लेटते ही नींद बहुत ज़्यादा अच्छी से आती है।
देख देखो इसे
लग नहीं जाए उसके।
मैं नीचे जाकर सो रही हूँ।
यहाँ पे बहुत दिन हो गई थी सीढ़ियों की सफाई नहीं की है, यहाँ पे मैंने सीढ़ियों की सफाई की, अच्छे से ग्रिल को पोंछा और अभी आप देखिएगा बहुत ज़्यादा चमक गई है। फ्री टाइम होता है जब भी मुझे जो भी दिखता है वो कर लेती हूँ। जितना आलस करोगे उतना ही घर फिर वैसा रहता है। तो जो मौका मिलता है वैसे ही मैं काम कर लेती हूँ, ऐसे नहीं ये अब करूँगी कब, जब मुझे टाइम लगता है, जब मुझे गंदी दिखती है वही मैं काम कर लेती हूँ। अरे नहीं यार ज़्यादा गंदी हो गई आज इसे साफ़ करना चाहिए। तो मुझे ये आज मैं नीचे उतर रही थी तो बहुत इस पर धूल मिट्टी और चिपचिपे जैसे लग रहा था, तो मैंने गर्म पानी किया, उसमें सरफ डाला और फिर अच्छे से इसे पोंछा, फिर बाद में दूसरे पानी से इसे पोंछ दूँगी। और ये वाली तो और भी ज़्यादा गंदी हो गई है, इसको अच्छे से क्लीन करके और सूखे कपड़े से पोंछ दिया था। अभी पास से दिखाऊंगी। आ, खुला है तो धू वो धूल मिट्टी तो चिपकेगी चिपकेगी, पर साफ इतना वो करा है, मतलब घर में तो छोटी छोटी चीज़ों को साफ़ सुथरा रखना तो हमारा फ़र्ज़ ही बन जाता है। देखिए एकदम क्लीन हो गई हैं और सभी लोग अपने बाहर बैठे कहीं इधर बैठे हैं। बच्चे सभी स्कूल से आ जाते तो बच्चों के साथ बैठना, होमवर्क कराना, स्कूल का करा के ट्यूशन का करा, सब पूछते हैं कैसा चल रहा है कैसा नहीं। तो ये सब काम वही हम कर रहे थे। मैं अपनी वीडियो भी बना रही थी, सफाई भी कर रही थी, बच्चों पे भी ध्यान दे रखी थी, खाट पे बिठा रख बिठा रख बैठे हुए हैं बच्चे। यहाँ पे चीनी ख़त्म हो गई थी, पाँच किलो चीनी लेके आई और डब्बे में डाल दिया मैंने, जितनी आई उतनी डब्बे में कर दिया था और दूसरे वाले डब्बा है उसमें मैंने कर दिया, क्योंकि और उस वाले को पहले ख़त्म करूँगी, इसको बाद में। थोड़ी सी गुड़ थी वो भी इसी में डाल दी। और यहाँ पे मैं बना रही हूँ मैगी। यहाँ पे तेल गरम पहले ही हो गया था और इसमें हरी मिर्च प्याज डाल दी। ज़्यादा ज़्यादा भूनना नहीं है। आप लोग कल कमेंट कर रहे थे कल के कढ़ाई स्टील की चिपकता तो नहीं है, तो अभी तो मैं यूज कर रही हूँ, यूज करके फिर मैं आपको बताऊँगी। फ़िलहाल तो कुछ भी नहीं चिपका चिपकता है। जैसे इल्मोन इल्मोनियम होता है, क्या होता है, उस कढ़ाई में थोड़ा जैसे हलवा हुआ और कुछ हुआ वैसे लग जाता है, ऐसे ही इसमें है और वैसा कुछ नहीं। और आपके सामने ही यूज कर रही हूँ, ऐसा तो है नहीं कि पीछे कर रही हूँ, जैसा है आप लोगों के सामने है। हाँ, जैसे उसमें जैसे हम सूखी सब्ज़ी लगाएँ, बनाएँ तो उस कढ़ाई में चिपक थोड़ा बहुत लग जाता है, वैसे ही इसमें होता है नॉर्मली। और काफ़ी कढ़ाई हैवी है तो थोड़ी पत्ता गोभी डाली थी, थोड़ा प्याज, एक टमाटर, इनको थोड़ा सा भुनने देते, थोड़ा सा पकने देते हैं, उसके बाद में इसमें करेंगे। और मैंने चूल्हा बहुत कम पे चला रखा है, ज़्यादा पे नहीं, क्योंकि धीरे धीरे मुझे ये भूनना एकदम से वैसे नहीं करना है। तो यहाँ पे मेरी पत्ता गोभी, प्याज, टमाटर सब वैसे हो गए थे, ये मसाले डाल दूँगी। और ये खुली वाली मैगी है, मसाले वाले भैया आए थे, उनसे मैंने आधी किलो मैगी ली थी। बच्चों का मन था, मुझे पता है ज़्यादा ये नहीं खाना चाहिए, पर हम लोग नहीं खाते, आप लोगों ने नोटिस किया है, पर दो तीन महीने में तो मन चल ही जाता है। तो यहाँ पे सारे मसाले डाल दिए, मसाले क्या मैगी मसाला डाला और थोड़ा सा नमक एक्स्ट्रा डाला और कुछ भी नहीं, मसाले बहुत सारे दिए थे। तो इसमें मैगी डाल दी है और पानी दे दिया है जितना मुझे चाहिए। मुझे गीला नहीं रखना, एकदम खिली खिली वाली मैगी रखनी है। तो इस तरीके से इसको मिक्स करके अच्छे से और इसको ढक देते हैं, बहुत जल्दी बन के रेडी हो जाती। थोड़ा होता है ना अलग सा खाने का मन, तो मन कर जाता है, मन पे किसका जोर है। तो देखिए हमारी मैगी हो गई है बन के तैयार। देखिए बिल्कुल भी पानी नहीं और कितनी बढ़िया से खिली खिली बनी है। सबके लिए मैंने बना ली, मैंने थोड़ा तो मतलब थोड़े से खाएँ ना इधर के ना उधर के, तो मैंने अच्छे से बनाई थी। ये वंशु ले रही हैं, बोल रही मम्मी थोड़ी सी और, थोड़ी सी और, मैंने बोला बस ज़्यादा नहीं, रोटी खानी है। तो ये देखिए आ जाइए आप लोग भी खा लीजिए, बहुत अच्छी बनी थी। ये देखिए फैला भी दी है चूल्हे पे। अच्छा देखिए यहाँ पे मेरा रिएक्शन, यहाँ पे सीरियल देखती जा रही हूँ, ये सब्जी लेके आए हैं। तो ये बोल रहे थे कि ये ऐसे सब्जी रख रही है जैसे तू बेचने जा रही हो। मैंने बोला हाँ बस यही काम रह गया, ये और कर लूँ, घर का तो सिमटता नहीं है ये और। तो देखिए तीन शिमला मिर्ची लेके आए हैं, सरसों सरसों को अभी बना लूँगी, टमाटर और पाँच किलो आलू लेके आए हैं। आलू घर में होना तो सब कुछ घर में होता है, और आप लोगों को पता है सब्जियाँ ख़त्म हो जाती है ना तो घर में कुछ भी नहीं दिखता। तो मैं इनसे मजाक कर रही थी, इनसे वही सब कह रही थी, मैंने ये लो मैं बेचना शुरू करती हूँ, आप ही ख़रीदना पहले शुरू करो। तो बोल रहे मैं तो ख़रीद के लाया हूँ, अब बार बार कौन पैसे डालेगा। तो ये सब इनसे बातें करने में लगी थी। बहुत सारी हँसी मजाक हो गया। थैला रख देते, इसके बिना ये सब्जी लेने नहीं जाते बिल्कुल भी, क्योंकि बोलते थैली गिर जाए फट जाए सही नहीं रहता। तो अभी कर लो, ये थैला सही रहता है उनके लिए। तो यहाँ पे ये मटर छिलवा रहे हैं, ये बच्चों के लिए सुबह के लिए भी हो जाएगी। जब बच्चे सुबह जाते हैं ना तो इतनी जल्दी नहीं हो पाता। और मटर ना छिली हुई रखी हो तो जब मर्जी जिसमें डाल दो। अभी जैसे आ, मैंने मैगी बनाई जब तो थी नहीं, तो मैगी में डाल दो, कुछ भी बनाओ। यहाँ पे मैंने सरसों को बारीक काट लिया है, अच्छे से दो तीन बार इसको धो लेती हूँ कुकर में, फिर इसको उबलने के लिए रख दूँगी। कुकर में जल्दी उबल जाता है इस वजह से, पर ये कुकर में आएगी नहीं, देखना कितना ऊंचा उठ जाए। पर धीमे धीमे आंच पे जब वो बैठ जाएगी तो कुकर का ढक्कन लगा देंगे, पहले इसको ऐसे ही ढक देंगे। ऐसी चीज़ें बनाओ ना, ये सरसों या साग या कढ़ी, इन सब में पहले से बहुत तैयारी करनी होती है और बहुत टाइम भी लग जाता है।
देखिए सारी धो दिए, कुकर ऊपर तक भर गया, इसको ढक देते, जब नीचे बैठ जाएगी ना फिर हम इसमें को ढक्कन लगा देंगे। तो देखिए मेरी भुंजिया बन के रेडी हो गई। भुंजिया के आप लोगों के साथ शेयर किया। अच्छा यहाँ पे मैं बना रही हूँ पानी की रोटी। पानी की रोटी में बहुत ज़्यादा स्वाद होता है, जहाँ आप एक खा रहे हो वहाँ दो खाओगे। ये करारी बनती है और चिकनी चिकनी बनती है, और सूखी सब्जी भुंजिया के साथ या रसीली सब्जी के साथ खाओगे तो और भी स्वाद आता है। तो देखिए मैं ज़्यादा इतनी परफेक्ट नहीं बना पाती हूँ, पर ठीक है, मेरा काम चल जाता। बहुत बहुत दिनों बाद बना रही हूँ। इनका और बंसू का मन था तो चकले पे ऐसे कर लेती हूँ, फिर हाथ से इस तरीके से कर लेती हूँ। यूपी में बहुत चलता है नमक की रोटी, इसे नमक की रोटी भी बोलते हैं, पानी की भी रोटी बोलते हैं। पानी लगा लगा के इसको बनाना होता है ना, इस वजह। पहले सोचा मैंने वैसे ही नॉर्मली बना लूँ, फिर बंसू बोली मम्मी आज पानी की रोटी, मैंने बोला चलो ठीक है। तो देखिए इस तरीके से बनती है, फूलती भी है, ऐसा नहीं है फूलती नहीं है, फूलती है रोटी है धीमी धीमी आंच पे। चूल्हे पे और स्वाद होता है। अब चूल्हा कहाँ से लाएं, चूल्हा नहीं है तो मन को तो आ, आ, खाने का करता ही है। तो देखिए कितनी अच्छे से सुंदर से बनी रोटी, घी लगाती जा रही हूँ और इन लोगों को देती जा रही हूँ। रोज़ का ही मेरा है, गरम गरम बच्चों को और इनको देते जाओ तो और स्वाद आता है। ये भुजिया रख ली और चटनी तो हमारे घर में आप लोगों को पता है बनती ही बनती है, आ, इनको बहुत पसंद है। तो ये लीजिए गर्मा गर्म घी की पानी की रोटी भुजिया के साथ खाइए। लहसुन से, सूखी मिर्ची से, हरी मिर्ची से इसको तड़का दिया था और खूब अच्छे से बना। देखिए कितनी चिकनी चिकनी लग रही है ना, इस तरीके से हाथ से कर लीजिए, फिर हाथ से पानी लगा लगा के बना लीजिए। ये देखिए इस तरीके से। बर्तन मैंने अभी धो के रखे थे, ठंड में दो बच्चों के साथ। अभी आप लोगों को बताऊँ, दो दिन से सूखी ठंड पड़ रही है, हवा बहुत चल रही है, धूप निकलती है पर हवा बहुत ज़्यादा चलती है, तो ना बहुत ज़्यादा वैसे लगने लग जाता है। दो बच्चों के साथ यहाँ स्कूल से आओ, दो बैग लाद के, फिर वो हालत ख़राब हो जाती है। तो चलिए इसके बाद हम सबने खाना खाया, टीवी देखी थोड़ी बहुत देर और सो गए। और इसके बाद मैं आप सबको सुबह मिलूँगी। इसके बाद सुबह वीडियो कंटिन्यू रखी थी और सारा कुछ मैंने रोटी का प्रोसेस आपके साथ शेयर किया। तो गुड मॉर्निंग, यहाँ ये सुबह हो रखी है, साढ़े पाँच बज रहे हैं, लाइट जला दी है मैंने। ये उठ गए थे मुझसे पहले, मैं बाद में उठी थी। लॉक खोलेंगे और आपको बाहर का थोड़ा सा नज़ारा दिखाएंगे। बहुत सारे हमारे गली में बहुत सारे लोग जल्दी उठ जाते, बहुत सारे क्या लगभग सभी उठ जाते, क्योंकि सभी के जाने का जल्दी जल्दी टाइम होता है, तो इस वजह से। ये तीन लॉक का है, तो इस तरीके देखिए बाहर अंधेरा हो रखा है। ये देखो सामने वाले भैया जा रहे थे, इसलिए फट से मैंने गेट बंद कर लिया। और पायदान वगैरह लगाना होता है क्योंकि गेट के नीचे से चूहे निकल आते हैं। अच्छा मैंने मटर तो पहले ही तैयार कर रही थी छील छाल के, तो यहाँ चाय बन रही है और उधर मैं मटर, सूखी मटर की वैसे बना दूँगी चाट के जैसे, मतलब बच्चों के टिफ़िन में अच्छे ही लगे। वंशु ने ही बोला था मम्मी मटर सूखी फ्राई कर देना, मैंने बोला ठीक है। इधर अदरक डाल दिए, गुड़ डाल दिए और बढ़िया से सुबह सुबह चाय बढ़िया मिल जाए ना तो काम करने में बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है।
चाय हमारी खोल गई है। इधर देखिए प्याज भुंज गया और इसको इसमें डालेंगे मटर। मटर जितनी चाहिए एक कटोरी डाल दी थी, फिर मैंने बोला थोड़ी सी और डाल देते हैं क्योंकि थोड़ी थोड़ी और भी ले लेते हैं ना तो हो जाता है। ये देखिए टिफ़िन के लिए बेस्ट है, आप लोग मटर मटर आप चाहें तो कम मटर है तो एक आलू भी डाल सकते हैं। मेरे पास थी मटर तो मैंने और बच्चों को ना सोना और वंशिका को सिर्फ मटर ही मटर चाहिए थी। यहाँ थोड़ा मैंने नमक डाला, थोड़ी सी मिर्ची डाली, मिर्ची तीखी नहीं है इस वजह से, और थोड़ा सा अमचूर डाला है, थोड़ा सा गरम मसाला डाला है और इसको मिक्स करके ढक देते हैं। और खुला पकाएंगे ना तो ये मटर फूटती है पट पट पट, कहीं जल जलाना जाए तो सेफ्टी से थोड़ा सा मैं इसको ढक देती हूँ। पानी वगैरह कुछ नहीं देना, ऐसे ही आपकी फ्राई हो जाएगी, ढक्कन लगा देती हूँ। ये बनती रही तब मैं तब मैंने अपनी चाय छान लेती हूँ और बच्चों लोगों को उठाती हूँ। अभी मैं बच्चों को जल्दी नहीं उठाती हूँ, जब लगता है हाँ स्कूल का टाइम हो गया तब बच्चों के लिए भी ले लिए, अपने लिए चाय ले लिए। और अब बच्चों को उठाऊंगी क्योंकि टाइम हो रहा है। अभी घड़ी देखिएगा साढ़े छः बज रहे हैं, ज़्यादा नहीं बज रहे हैं अभी, क्योंकि मेरे पीछे ही घड़ी होती है, छुपाना चाहूँ टाइम तब भी देखिए सात सात पाँच हो गए हैं। अब बच्चों को उठा दिया, ये देखिए आप लोगों से हाय कर रहे थे। तो चलिए हम लोग चाय पीते हैं, बच्चों को रेडी करेंगे। और आ, मैं बैठती हूँ ना तो बच्चों के सारे कपड़े वगैरह निकाल के तब बैठती हूँ। बच्चे देखिए थोड़ा सा इतने बड़े नहीं हैं तो उनको रेडी करना, चोटी बनाना, ये करना, सुबह भागम भाग, फिर इनका तो बहुत हालत ख़राब हो जाती है। और मेन चीज़ कड़कड़ाती ठंड, सूखी ठंड पड़ रही है तो बहुत ज़्यादा ऐसे लगता है रजाई में ही घुसे रहो। तो देखिए चाय आय पी, बच्चों को तैयार किया, तब तक हमारी मटर बन के तैयार हो गई है। ये देखिए बहुत अच्छी लगती है, आप लोग ट्राई करिएगा। तो ये देखिए अभी ये देखो अच्छी लगती है। मेन चीज़ ये है टिफ़िन वगैरह के लिए बेस्ट ऑप्शन होती है। पत्ता गोभी भी डाल सकते थे, आलू भी डाल सकते थे तो और भी ज़्यादा हो जाती, पर मुझे सिर्फ मटर ही चाहिए थी तो रोटी सेक देती हूँ। तो आप लोगों ने कौए की आवाज़ सुनी, यहाँ कौआ कबूतर सुबह सुबह चहचहाट लग जाएंगे। धूप हमारे यहाँ आठ बजे निकल आती है, अच्छी खासी थी। तो ये सब जाने के बाद मैं बिस्तर वगैरह उठा दूँगी, इनका उठा दूँगी, फिर थोड़ी देर रजाई में बैठूँगी। <laughs> थोड़ा होता है ना, थोड़ी सी देर बैठ जाते, पाँच मिनट और बैठ जाते, अरे थोड़ा सा और। तो इन इनके में रजाई में कंबल मिक्स कर देते क्योंकि ठंड लगती है इस वजह से। तकिया उठा के ऊपर रख दिए। अब थोड़ी सी देर इसमें बैठेंगे और थोड़ा सा ये होता है कि दोबारा से चाय बना ले, दोबारा से पी ले, तो थोड़ा थोड़ा ठंड लगता है। सारे बर्तन उठा के रख दिए जो बच्चे सबने नाश्ता चाय ये सब पिया था, और ये चल जाए तो घर शांत हो जाता है। यहाँ पे मैं बाहर आ गई हूँ, अपना झाड़ू लगा लेती हूँ।
बासा घर निकाल देती हूँ। सबसे पहले हमारे घर पे इस दीवार पे ही धूप आएगी, क्योंकि ऊपर जंगला है ना तो इस वजह से। तो यहाँ पे धूप निकल वो धूप अच्छी खासी निकल आई है, यहाँ पे झाड़ू लगा के और अपना जो भी काम है वो करेंगे। और सुबह सुबह भागम भाग में ना मतलब अगर थोड़ा सा भी आप आलस कर गए तो बहुत ज़्यादा लेट हो जाता है। मेरा काम ठीक टाइम पर हो जाता है। मैं खुद के लिए भी टाइम निकाल लेती हूँ, अपने आ, काम के लिए भी टाइम निकाल लेती हूँ, बच्चों के लिए भी और थोड़ा सोने के लिए, सब चीज़ के लिए मैं टाइम निकाल लेती हूँ, हो जाता है। पानी वाले भैया आ गए थे, पानी ले लिया तो दो दिन में तीन दिन में पानी लेते हैं, क्योंकि अभी सर्दी में कम पानी पिया जाता है इस वजह से। तो चलिए ये झाड़ू वगैरह मेरा लग गया है और देखिए मैंने जुर्रा वगैरह भी, आप लोग बोलते हो ना प्रीति चप्पल जुर्रा पहन के रखो, तो, तो मैं रहती हूँ, पर जब काम करती हूँ तो मुझसे नहीं, इन सबको पहन के मुझसे काम नहीं होता है, तो बहुत दिक्कत होती है। यहाँ पे मैं थोड़ी शॉल वगैरह को अच्छे से पैक करके छत पे जा रही हूँ, क्योंकि छत पे बहुत ज़्यादा ठंड लगती, बहुत ज़्यादा। ये देखिए <laughs> शॉल वगैरह को अच्छे से पैक कर लिया है।
ले लिए थोड़ी सी मटर और ये सब आ, मतलब थोड़ी सी इतनी सी लिए जो भी आपके सामने, और ये चाय ले लिए ले लिए तो आप भी आ जाओ मेरे साथ, थोड़ा थोड़ा सा नाश्ता कर लो, एनर्जी मिल जाएगी और अच्छा भी लगेगा, नहीं तो काम करने में मन नहीं लगेगा, थोड़ा ऐसा एनर्जी आ जाती है ना तो अच्छा लगता है। और बढ़िया सी चाय है गर्मा गर्म, मैं पी लेती हूँ, आप लोग भी पी लो, आ जाओ। मटर के साथ बहुत अच्छी लगती है मटर ऐसे।
चले गए हैं, अभी थोड़ा सा टाइम है, पर आजकल ये छोड़ के आ जाते हैं सर्दी की वजह से और रास्ते ख़राब की वजह से। आज मैं आपको रास्ता भी दिखाऊं कितना ज़्यादा गंदा हो रखा है, बहुत ज़्यादा पानी छपछपी के सारे कपड़े हैं। सुबह सुबह आपको पता ही है स्कूल बच्चे जाते तो कैसी हालत, तो ये कहाँ वो कहाँ, तो वो ही रखे हैं। अब उनको सबको हटाऊंगी और सेट करूँगी। मैंने बोला अपना वीडियो को एंड कर देती हूँ, थोड़ा सा अपने लिए चाय वगैरह लिए, और अभी ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है तो थोड़ी देर बैठूंगी, मोबाइल वगैरह देखूंगी, फिर उसके बाद अपने कामों में जो भी काम होते हैं उन सब में लग जाऊंगी। तो तो एंट्री वगैरह लग जाती है आठ बजे, तो इस वजह से सारी चीज़ें मैं बता देती, पर अच्छा लगता है, ठीक है, इसमें शर्म आने वाली कोई बात नहीं है। थोड़ा सा रहता है ना कि नहीं ये चीज़ नहीं बतानी चाहिए, नॉर्मल घर के और वैसे काम धंधे ये तो हो ही जाता है। तो चलिए आज मुझसे थोड़ा सा बोला नहीं जा रहा गले में, और ऐसे लग रहा फिर से जुकाम होगा, मैं तो इस चीज़ से परेशान हो गई हूँ, इसीलिए जी देखो आंखें भी मेरी सूज रही हैं, ये देखो। और बल्कि सुबह पहले मैं गर्म पानी उठते ही गेट खोलूँगी, गेट खोलने से पहले पानी गर्म होने रख देती हूँ, और तब ये पता नहीं क्यों, और इतनी सेफ्टी रात को मैं
अपना जो भी स्वेटर वेटर है वो पहन के सोती हूँ, क्योंकि सुबह उठे शरीर में हवा लगेगी तो इससे पहले पहन के ही सो जाओ। तब भी पता नहीं क्यों ये जुकाम ये सब मेरे पीछे पड़ गया इस बार। चलो कोई नहीं, तो मैं इस वीडियो को यहीं एंड करती हूँ। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर देना और अपना ध्यान रखना सर्दी में, और थोड़े ठंडी ठंडी चीज़ों से भी अपना बचाव करना और फैमिली का भी। मैं अगले ब्लॉग में मिलूँगी, तब तक मेरा इंतज़ार करना। बाय।